मैं कुछ एक क्वेश्चन समझाऊंगा, जैसे जो मुझे लगेगा कि भाई ये तो हो ही जाएगा, इसमें तो बस फॉर्मूले पुट करने और तो कुछ है ही नहीं, तो वो क्वेश्चन मैं पूरा समरी बना दूंगा, वो आपका होमवर्क में रहेगा। और जो क्वेश्चन लगेगा ना कि नहीं भाई नहीं हो सकता, वो मैं करूंगा, फिर भी नहीं होगा तो फिर उसे अगली क्लास के अंदर हम देखेंगे। जैसे कि ये क्वेश्चन है 7.9, देख लेते हैं। फॉलोइंग आपको गिवन है, आपको existing capital structure 10 lakh equity share है, 10 लाख नौ रुपए नहीं लिखा, 10 लाख इक्विटी शेयर है, 10 रुपीज ईच। तो हमारे पास इक्विटी शेयर कैपिटल ये ओल्ड वाले हैं, कितने हैं सर? 10 लाख, ठीक है। टैक्स रेट 50% है, ये तो लास्ट का मैटर है। कहता है कि फोर जी लिमिटेड ने क्या करा है, four G limited additional capital 100 lakh का और चाहिए। भैया पहले से तेरे पास आ, 10 रुपए के हिसाब से अगर 10 लाख की बात करें 100 लाख का पहले से स्ट्रक्चर है, बोल रहे हैं और एडिशनल चाहिए, इस बातों पे ध्यान दीजिए, एडिशनल चाहिए तो ठीक है सर, एडिशनल एडिशनल कितने चाहिए? 100 लाख रुपए और चाहिए। Financing expansion the two alternative, बोलता है पहली बार में एक काम करते हैं 10 लाख इक्विटी इशू कर देते हैं। प्लान नंबर 1 में क्या कर रहा है, कह रहा है ये हम एक काम करते हैं 10 लाख इक्विटी इशू कर देते हैं, क्योंकि 10 लाख इक्विटी होगा, 10 रुपए का एक होगा तो 100 लाख बन ही जाने, 100 लाख यानी 1 करोड़ रुपए चाहिए। दूसरे प्लान में क्या कहता है भैया 100 लाख रुपए के डिबेंचर इशू कर देते हैं, यानी 100 लाख रुपए का अगर आप डिबेंचर इशू करते हो तो 1 करोड़ का, वो भी कितने परसेंट वाला डिबेंचर इशू करने जा रहे हो आप? 14%। अब मुद्दे की बात है, पहले वाले प्लान में इक्विटी शेयर कितने होंगे? देखो एक 10 लाख ये वाले और 10 पुराने वाले भी जोड़ने पड़ेंगे, टोटल एन होता है वहां पे। यानी सर सवाल का फॉर्मूला क्या है? 1 माइनस में टी जहां पे नहीं होता, N is equal to minus interest 1 minus में T divided by N. Sir N का मतलब क्या है? ये एन एन एन, एन होता है हमारा नंबर ऑफ शेयर्स और ओल्ड प्लस में न्यू। अभी तक क्वेश्चन में न्यू दिखा था तो न्यू एक ही लिया, अब ओल्ड प्लस में न्यू लेना है आपने। तो पहले ईबीआईटी तो नहीं पता तो ईबीआईटी ईबीआईटी रख देते हैं। 1 माइनस में टी पता है सर कितने परसेंट, 0.5। एन कितना होगा सर, पहले वाले ऑप्शन में एन, तो पहले पुराने वाला 10 लाख और नए वाला 10 लाख, तो एन होने वाला है EBIT sir अभी पूछूँगा जिस किसी का डाउट होगा तो, और इंटरेस्ट माइनस कर देते हैं। तो भैया दूसरे वाले प्लान के लिए चल रहा है, तो दूसरे वाले प्लान में डेट है, तो इसका मतलब इंटरेस्ट आ जाएगा चौदह लाख रुपए का, और उसमें वन माइनस जीरो पॉइंट फाइव हो जाना है। और यहाँ पे एन क्या होगा, क्योंकि नए तो शेयर आए नहीं, पुराने वाले रहेंगे, दैट इज दस लाख। पहले इक्वेशन देख लीजिए आप, जिसको भी इक्वेशन में डाउट है आप पूछ सकते हैं। पहले इक्वेशन देख लीजिए, किसी को डाउट हो तो। एन का मतलब समझा, नए वाला शेयर पुराने वाला। और ये जो बातें बता रहा है ना आपको, आपको ये जो बातें बता रहा है पहले स्ट्रक्चर, ये कौन सा है, ये ओल्ड वाला है, मैंने ओल्ड लिख दिया ना, और नए वाले फंड ये है हमारे। पहले में बोलता है सबका इक्विटी शेयर कर दे, और फंड रिक्वायरमेंट की बात करें तो देखो यहाँ पे कह रखा है इसने हमें इतना फंड चाहिए, यानी नए पैसे और चाहिए, पुराने तो थे ही हमारे पास एक करोड़, नए और चाहिए। इक्वेशन क्लियर है? चलिए सर इक्वेशन क्लियर है तो फिर तो देखो सबसे आसान तरीका है ना, क्रॉस मल्टीप्लाई करने से पहले 0.5 डिवाइडेड बाय 2, यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करने से पहले 0.5 माइनस में 7 लाख हो जाएगा ये, डिवाइडेड बाय 1 मल्टीप्लाई करिए तो 0.5 EBIT is equal to 1 EBIT, यानी सिर्फ EBIT रहेगा क्योंकि जिसके आगे कुछ नहीं है वो 1 ही रहेगा। माइनस सात लाख माइनस करोगे तो point five EBIT is equal to सात लाख, ये भी माइनस ये भी माइनस, माइनस से माइनस कैंसिल कर दोगे तो EBIT क्या आ गया, सात लाख डिवाइडेड बाय 0.5, कितने आ गए, चौदह लाख। देखो चौदह लाख आ रहा है, कुछ और आ रहा है डिवाइड करके, ठीक है बिल्कुल। एन सिर्फ नंबर ऑफ इक्विटी है, पुराने नए सबको मिला के मैंने बताया। फोर्टीन लाख बिल्कुल। भाई एक बच्चे ने अपना नाम ही एक्सक्यूज में लिखा हुआ है, अपना नाम चेंज कर लो। हाँ तो कहीं माइनस प्लस में गड़बड़।
कह रहे हैं सात लाख इंटू में दो। अच्छा ये करना भूल गए, सात लाख को इससे मल्टीप्लाई कर दिया, इससे नहीं करा ना, ये दो से मल्टीप्लाई होगा, ये चौदह लाख रह गया। ठीक है, ओके। तो आंसर थोड़ा बदल गया, ये लीजिए। ठीक है, दो से मल्टीप्लाई करना रह गया था। कहाँ पे फिर दे- याद दिला देता हूँ, मैंने इस दो को पॉइंट फाइव या ईबीआईटी भी नहीं लिखा, इस दो से इसको मल्टीप्लाई करो, इससे मल्टीप्लाई करो, तो ये तो एक आ गया और ये चौदह लाख आ गया, ऐसे हो गया था ये। अट्ठाईस लाख रुपए आंसर।